हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कांस्टेंट पागल और आप देख रहे हैं आपका अपना channel kings of physics constant Pagal. तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो टॉपिक रहेगा गैल्मा Nishijima formula या गैल्मा Nishijima स्कीम। और इस फॉर्मूले की हेल्प से हम क्वांटम नंबर्स के बीच में रिलेशन बताते हैं। वो क्वांटम नंबर देखेंगे हम कौन कौन से क्वांटम नंबर के बीच में यहाँ पे रिलेशन बताएँगे। और इस फॉर्मूले की हेल्प से जो हैड्रॉन पार्टिकल होते हैं उन हैड्रॉन पार्टिकल्स के ऊपर हम चार्ज बता सकते हैं कि किस हैड्रॉन पार्टिकल के ऊपर कितना चार्ज होगा, जो कि रिलेटेड होंगे किससे, Isospin से और बेरियन नंबर से वो रिलेटेड होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Gell-Mann Nishijima observe that the electric charge of hadron can be related to isospin and baryon number. तो गैल्मा Nishijima ने ऑब्जर्व किया कि किसी हैड्रॉन के ऊपर कितना इलेक्ट्रिक चार्ज होगा जो कि रिलेटेड होगा किसी Isospin से और बेरियन नंबर से। मींस Isospin और बेरियन नंबर की हेल्प से हम उस पार्टिकल्स के ऊपर चार्ज बता सकते हैं कितना चार्ज होगा। और ये जो फॉर्मूला दिया गया वो फॉर्मूला क्या था, या हमारे पास क्या equal to I three plus B by two, या फिर यहाँ पे ये साफ साफ लिखा हुआ है क्या equal to I three plus B by two. क्या क्या है यहाँ पे चार्ज, I three क्या है यहाँ पे थर्ड कंपोनेंट और बी क्या है यहाँ पे बेरियन नंबर। तो यहाँ पे हमने ये बता दिया कि यहाँ पे I three क्या है थर्ड कंपोनेंट ऑफ Isospin है, यहाँ पे बी क्या है यहाँ पे बेरियन नंबर और क्यू क्या है यहाँ पे चार्ज। तो अब हम किसी भी हैड्रॉन पार्टिकल्स के ऊपर ये बता सकते हैं कि उसके ऊपर कितना चार्ज होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं न्यूक्लियंस की। न्यूक्लियंस के ऊपर हम यहाँ पे चार्ज निकालेंगे तो न्यूक्लियंस हमारे पास क्या होते हैं, एग्जाम्पल के लिए हम न्यूक्लियंस ले लेते हैं। न्यूक्लियंस, न्यूक्लियंस होते हैं हमारे पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला भी लिख लेते हैं। फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, Q equal to I three plus B by two. तो सबसे पहले हमें इसका क्या निकालना पड़ेगा, थर्ड कंपोनेंट निकालना पड़ेगा। थर्ड कंपोनेंट कैसे निकालते हैं, हम Isospin वाले लेक्चर में हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि थर्ड कंपोनेंट कैसे निकालते हैं, हम यहाँ पे भी बता देते हैं। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हमारे पास दो पार्टिकल हैं, तो ये क्या होगा, डबलेट होगा। और Isospin निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू आई प्लस वन, और डबलेट है, डबलेट पार्टिकल है तो इक्वल टू टू। यहां से आई की वैल्यू निकालूंगा तो आई की वैल्यू कितना आ जाएगी हमारे पास, वन बाई टू। तो हमने यहाँ पे न्यूक्लियंस के लिए Isospin निकाल लिया, कितना आ गया वन बाय टू। पर हमें क्या चाहिए, हमें तो चाहिए यहाँ पे थर्ड कंपोनेंट। तो थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू कैसे निकालते हैं, थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू होती है माइनस आई से लेके प्लस आई तक थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू होती है। तो आई की वैल्यू हमने निकाल ली वन बाय टू, तो हम ये वैल्यू भी निकाल लेंगे। ये वैल्यू कितना आएगी हमारे पास one by two minus one by two और plus one by two. Minus one by two किसके लिए आया है थर्ड कंपोनेंट, ये आया है न्यूट्रॉन के लिए, और प्रोटॉन के लिए थर्ड कंपोनेंट के आया है प्लस वन बाय टू। ठीक है, तो और ये बेरियन पार्टिकल है, तो बेरियन पार्टिकल के लिए जो बेरियन नंबर रहेगा वो कितना रहेगा, वन रहेगा। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए दोनों के लिए बेरियन नंबर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो हम यहां से चार्ज निकाल सकते हैं Q equal to I three की वैल्यू कितना है, प्रोटॉन पे निकालते हैं सबसे पहले। प्रोटॉन के लिए आई थ्री थर्ड कंपोनेंट है वन बाय टू, और बेरियन नंबर कितना है हमारे पास बी, बी कितना है प्रोटॉन के लिए वन, क्योंकि बेरियन पार्टिकल है तो वन बाय बी की जगह हमने वन रखा और डिवाइड में क्या था? टू, तो क्या वो इक्वल टू क्या जाएगा हमारे पास यहाँ से वन। तो प्रोटॉन के ऊपर हमने यहाँ पे चार्ज निकाल दिया, कितना होता है? प्लस वन होता है। उसके बाद हम सेम एज इट इज यहाँ पे न्यूट्रॉन के लिए निकालना चाहें तो न्यूट्रॉन के लिए निकाल सकते हैं। न्यूट्रॉन के लिए Isospin कितना निकाला है हमने? न्यूट्रॉन के लिए isospin minus one by two. तो यहाँ पे हम क्या इक्वल टू क्या लिखेंगे? माइनस वन बाय टू। और बेरियन नंबर कितना रह, रहेगा? बेरियन नंबर भी वन, वन रहेगा और डिवाइड बाय टू, तो ये क्या हो जाएगी? ये इससे कैंसिल हो जाएगा। न्यूट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना आ जाएगा? जीरो। तो हम न्यूट्रॉन को क्या बोलते हैं? न्यूट्रॉन बोलते हैं। सेम एज इट इज अगर हम किसी और पार्टिकल के ऊपर ये सब निकालना चाहें तो वहां पे भी हम ये निकाल सकते हैं। लाइक हम बात करते हैं मीजोन्स पार्टिकल की, तो जो मीजोन्स पार्टिकल होते हैं, मीजोन्स पार्टिकल्स में हम पाइयोन्स लेके चलते हैं। तो जो पाइयोन्स होते हैं हमारे पास, पाइयोन्स हमारे पास तीन पार्टिकल होते हैं। लाइक जो फर्स्ट होता है वो पाई प्लस होता है, सेकंड पाई जीरो होता है, थर्ड पाई माइनस होता है। तो इन पार्टिकल के लिए भी हम, इनके पार्टिकल के ऊपर भी हम चार्ज निकाल सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये तीन पार्टिकल है तो ये क्या रहेगा? ट्रिपलेट रहेगा, ठीक है। तो सेम एज इट इज वैसे ही हम Isospin निकालेंगे। Isospin कैसे निकालेंगे हम? Isospin निकालने का फॉर्मूला होता है two I plus one, triplet है तो हमने क्या लिख दिया? इक्वल टू थ्री। यहां से आई की वैल्यू निकाल लेंगे तो आई की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास? वन आ जाएगी। फिर, फिर हम थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू निकालेंगे। थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू क्या होगी? माइनस आई से प्लस आई, तो यहाँ पे थर्ड कंपोनेंट आ जाएगा। पाई प्लस के लिए थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू आएगी वन प्लस वन, और जीरो के लिए जीरो, और माइनस पाई के लिए माइनस वन। तो ये हमने यहाँ पे थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू निकाल ली। और बी सब के लिए क्या रहेगा? ये मीजोन्स पार्टिकल है तो मीजोन्स पार्टिकल के लिए जो बेरियन नंबर है वो क्या रहेगा? जीरो रहेगा, क्योंकि baryon number only baryon particle के लिए वन रहता है, बाकी सब पार्टिकल के लिए जीरो रहता है, और एंटी बेरियंस के लिए ये माइनस वन हो जाता है। तो हमारे पास यहाँ पे I three की वैल्यू आ चुकी है और बी की वैल्यू हमें पता है, सब वैल्यू इसके अंदर पुट करके हम यहाँ पे इनके ऊपर चार्ज बता सकते हैं। तो पाई प्लस के ऊपर हमारे पास कितना चार्ज आएगा? पाई प्लस के ऊपर चार्ज आएगा प्लस वन, और पाई न्यूट्रल के ऊपर आएगा जीरो, पाई जीरो के ऊपर, और जो पाई नेगेटिव है उसके ऊपर चार्ज कितना आएगा? माइनस वन चार्ज आएगा। सब जब ये आप सब वैल्यू पुट करोगे तो। तो ये था Gell Mann Nishijima formula. I hope आपके ये समझ आया हो। इसकी हेल्प से हम और भी निकाल सकते हैं। अगर हम लैम्डा के केस में निकालने की कोशिश करें, लैम्डा क्या होता है? आ, हम लैम्डा के केस में और निकालने की कोशिश कर लेते हैं। और लैम्डा क्या होता है हमारे पास? ये होता है लैम्डा नोट। तो इसके ऊपर अगर हम चार्ज निकालने की कोशिश करें तो चार्ज, आ, ये हमारे पास एक ही पार्टिकल होता है और एक ही पार्टिकल है तो हम इसको क्या बोलेंगे? सिंगलेट बोलेंगे। तो ये क्या आ जाएगा? Two I plus one equal to one, और आई की वैल्यू कितना आ जाएगी यहाँ पे? इस वन को उस तरफ लेके जाऊंगा तो आई की वैल्यू हमें यहाँ से जीरो मिलेगी। और सेम एज इट इज जो थर्ड कंपोनेंट है, थर्ड कंपोनेंट की वैल्यू भी हमें यहाँ से कितना मिलेगी? जीरो मिलेगी। अब ये जो पार्टिकल है लैम्डा, वो बेरियन पार्टिकल के अंदर आता है, तो बेरियन नंबर कितना हो जाएगा इसका? वन हो जाएगा। और सब, और सब वैल्यू पुट करूं तो क्या था, क्या वो equal to I three plus B by two. I three की वैल्यू कितना है हमारे पास? आई थ्री की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो है। बी की वैल्यू कितना है हमारे पास? वन बाय टू। और चार्ज कितना आ जाएगा हमारे पास यहाँ से? Q equal to one by two. पर लैम्डा के ऊपर जो चार्ज होता है वो क्या होता है? न्यूट्रल होता है, कोई चार्ज नहीं होता। और हमारे पास यहाँ पे चार्ज कितना आया है? प्लस वन बाय टू। तो ये इस केस के अंदर वैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो ये था हमारे पास गैल्मा Nishijima formula या Gell-Mann Nishijima relation. I hope आपको ये टॉपिक समझ आया हो। अगर समझ आया तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं और चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.